Hello students and welcome back. आज हम लोग पढ़ने वाले एक नया टॉपिक, लेकिन वो टॉपिक पढ़ने से पहले मैं एक शायरी सुनाता हूँ तुमको। शायरी ये है कि मौत को तुम टाल नहीं सकते, मौत को तुम टाल नहीं सकते, चाहे जितने भी पैसे हो तुम्हारे पास, तुम मौत को टाल नहीं सकते। बस तुम कर सकते हो तो ट्रांसफर ऑफ शेयर्स कर सकते हो, और अगर तुम नहीं करते हो ट्रांसफर ऑफ शेयर्स तो हो जाएगा TRANSMISSION OF SHARES। Sir ये क्या बोल रहे हो सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बेटा ये वीडियो के एंड में तुमको ये जो मैं बोला इसका मतलब बिल्कुल क्लियर समझ में आएगा। तो कर लो मौत से पहले ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, या हो जाएगा TRANSMISSION OF SHARES। Sir ये क्या बोल रहे हो सर आज, आज सर क्या आप क्या आज क्या खा पी के आए हो सर आज? बेटा आज, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाना है जिसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, transfer of shares and TRANSMISSION OF SHARES। ठीक है, कर लो ट्रांसफर ऑफ शेयर्स वरना हो जाएगा TRANSMISSION OF SHARES। समझ में आ रहा है? इस लाइन से ही हम इसका मतलब आगे चल के क्लियर करेंगे। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं what do you mean by the word transfer of shares. Transfer का मतलब होता है अपना शेयर्स किसी दूसरे व्यक्ति को पास ऑन करना, किसी दूसरे व्यक्ति को देना, बेचना, उसको हम बोलते हैं ट्रांसफर ऑफ शेयर्स। और TRANSMISSION क्या होता है? TRANSMISSION होता है जब हम अपनी मर्जी से नहीं कर रहे, लॉ के द्वारा शेयर ट्रांसफर हो रहा है। मतलब जो शेयर होल्डर है उसका डेथ हो गया, वो इंसॉल्वेंट हो गया, तो लॉ के द्वारा अब शेयर उसके लीगल हेयर को या उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को शेयर ट्रांसफर किया जाएगा, उसको बोलते हैं TRANSMISSION OF SHARE। तो बोलने का ये मतलब है कि ट्रांसफर ऑफ शेयर्स जो है वो वॉलेंट्री है, हम अपनी इच्छा से करते हैं ट्रांसफर ऑफ शेयर्स। और TRANSMISSION OF SHARES क्या है, हम अपनी इच्छा से नहीं कर रहे TRANSMISSION OF SHARE। TRANSMISSION OF SHARE हो रहा है due to law, due to operation of law, that is known as TRANSMISSION OF SHARES। ठीक है, जैसे कि for example suppose mister A मालिक है शेयर का, ठीक है, mister A is the share holder. अब मिस्टर ए अपने इच्छा से शेयर सेल किया मिस्टर बी को और बदले में पैसा लिया, तो मिस्टर ए जो शेयर सेल किया मिस्टर बी को, this is known as Transfer of shares. Transfer of shares मतलब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को शेयर बेच रहा है वॉलेंटरीली, अपने इच्छा से। तो ए अब शेयर होल्डर नहीं रहेगा, बी बन जाएगा शेयर होल्डर, ठीक है। TRANSMISSION क्या है? Suppose A is the owner of share, ठीक है, ए मालिक है शेयर का। अब ए का अगर डेथ हो जाता है, सपोज ए डाइज, है ना, तो अब ये इसका बेटा जो होगा ए का छोटा बेटा जो है सन, है ना, जो ए का बेटा है, अब वो क्या बनेगा, मालिक बनेगा शेयर का। तो अब भी देखो शेयर ट्रांसफर हुआ ए से किसके पास, बी के पास, ठीक है। लेकिन ये ए के इच्छा से नहीं हुआ, ए तो मर गया है, ये लॉ के वजह से हुआ। लॉ ये बोलता है कि किसी का अगर डेथ हो जाता है तो उसका जो नेक्स्ट लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, उसका जो बेटा है या फिर घर वाले हैं, उनको वो ट्रांसफर हो जाएगा। तो ए के बाद अब मालिक कौन बनेगा, बी बनेगा। लेकिन ये इच्छा से नहीं हुआ, है ना, ए के सहमति से नहीं हुआ, वॉलेंटरीली नहीं है, इसको बोलते हैं TRANSMISSION ऑफ, ठीक है। इसीलिए मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कर लो ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, टाइम रहते कर लो ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, वरना हो जाएगा TRANSMISSION ऑफ शेयर। <laughs> समझ में आ रहा है? तो टाइम रहते, जिंदा रहते शेयर ट्रांसफर कर लो। अगर शेयर ट्रांसफर नहीं होता है तो तुम्हारे मरने के बाद क्या हो जाएगा, TRANSMISSION ऑफ शेयर्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलो तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखना, the act of movement of an asset is known as transfer. एक से दूसरे जगह जाना, that is known as transfer. The movement can be physical movement और the ownership of the title of the assets और both. For securities this movement can be voluntarily, मतलब अपने इच्छा से हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं, उसको क्या बोलते थे, उसको बोलते थे ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, ठीक है। और जब हम वो काम अपने इच्छा से नहीं कर रहे, किस लिए हो रहा है, due to operation of law, law के वजह से हो रहा है, ऑपरेशन बाय लॉ, तो उसको हम बोलते हैं TRANSMISSION ऑफ। समझ में आ रहा है? तो जब कोई काम को हम अपने इच्छा से कर रहे हैं, जब हम शेयर्स के दूसरे व्यक्ति को अपने इच्छा से ट्रांसफर कर रहे हैं, that is voluntary transfer known as transfer of shares. और जब लॉ के द्वारा हो रहा है तो उसको बोलते हैं TRANSMISSION OF SHARES। ठीक है, the transfer of share is a voluntary act by the holder of share and takes place by way of a contract, whereas the TRANSMISSION OF SHARES takes place due to operation of law, that is on the death of the holder of shares or in the event where the holder becomes insolvent or lunatic, है ना। जब एक व्यक्ति पागल हो जाए, इंसॉल्वेंट हो जाए या फिर उसका डेथ हो जाए, तो क्या होता है, TRANSMISSION OF SHARES होता है। और अगर हम अपने इच्छा से कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट करके, तो उसको बोलते हैं ट्रांसफर ऑफ। आई होप ये दोनों टॉपिक क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं ट्रांसफर क्या होता है, TRANSMISSION क्या होता है। ठीक है, तो मेरा बात बस याद रखना, कर लो टाइम रहते ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, वरना हो जाएगा TRANSMISSION OF SHARES। ठीक है, देखना अब थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, उसके बाद TRANSMISSION पढ़ेंगे और उसके बाद दोनों का डिफरेंस। ठीक है, सबसे पहला transfer of shares. Transfer of share refer to intentional, जानबूझकर अपने इच्छा से, intentional transfer of title of shares between the transferor, मतलब जो ट्रांसफर कर रहा है, मैं जो ऊपर एग्जांपल दिया था मिस्टर ए, उसको बोलेंगे ट्रांसफरर, और मिस्टर ए जिसको बेचेगा उस व्यक्ति को बोलेंगे ट्रांसफरी। ठीक है, and transferee who receives the share of a public company are freely transferable. Public company का शेयर तो फ्रीली ट्रांसफरेबल है, लेकिन प्राइवेट कंपनी का शेयर जो है फ्रीली ट्रांसफरेबल नहीं है। ठीक है, the shares of a public company are freely transferable unless the company has a valid reason to disallow the same. The shares of a private limited company are not transferred subject to certain exception. A transfer deed is executed for transfer of share. एक डॉक्यूमेंट बनता है, एक कॉन्ट्रैक्ट बनता है, वो डीड जो है वो डीड को बोलते हैं ट्रांसफर डीड। ठीक है, तो पब्लिक कंपनी का शेयर नॉर्मली फ्रीली ट्रांसफरेबल है और प्राइवेट कंपनी का शेयर ट्रांसफरेबल नहीं होता। ठीक है, क्लियर है? ट्रांसफर ऑफ शेयर्स बेसिकली अपने इच्छा से शेयर को बेचना, कॉन्ट्रैक्ट करके पैसा लेकर, उसको बोलते हैं ट्रांसफर ऑफ शेयर्स। ठीक है, नेक्स्ट TRANSMISSION। TRANSMISSION अपने इच्छा से नहीं कर रहे, हम बदले में पैसा नहीं ले रहे, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन रहा है, क्योंकि हमारा डेथ हो गया है, हम लुनेटिक हो गए, इंसॉल्वेंट हो गए, तो हमारा शेयर हमारे लीगल हेयर, हमारे लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स को ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, that is known as TRANSMISSION। कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, वॉलेंटरी नहीं है और बदले में कोई कंसिडरेशन भी नहीं, पैसा भी नहीं मिल रहा। ठीक है, देखना।
TRANSMISSION OF SHARES takes place due to operation of, that is when the holder is no more, मर गया, डेथ हो गया उसका, और हैज बिकम लुनेटिक और इंसॉल्वेंट, मतलब या तो डेथ हो गया, लुनेटिक हो गया या इंसॉल्वेंट हो गया। It can also takes place when the holder of share is a company and it has wound up. Company ही बंद हो गया, है ना। कोई कम, जैसे मैं किसी, मैं एक कंपनी हूँ, suppose I am a company, और मैं किसी दूसरी कंपनी में शेयर्स खरीदा हूँ, ठीक है। अब मैं ही बंद हो गया, मेरे, मैं जो कंपनी था I have been wound up, तो मैं दूसरी कंपनी का मालिक था, अब मेरा शेयर दूसरे को ट्रांसफर हो जाएगा। ट्रांसफर मतलब TRANSMISSION हो जाएगा, है ना, वॉलेंट्री नहीं है ना ये। समझ में आया ना कि बताऊँ एग्जाम्पल, सर एग्जाम्पल बताओ सर, कुछ समझ में नहीं आया। देखो एक कंपनी है एबीसी लिमिटेड, उसमें एक शेयर था, शेयर होल्डर था ए प्राइवेट, ठीक है, ये कौन है? शेयर होल्डर, किस कंपनी में? ABC limited company. अब अगर ये ए प्राइवेट लिमिटेड नाम का कंपनी ही बंद हो जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो अब ये किसी, ये शेयर किसी दूसरे के में ट्रांसफर होगा, तो ये कंपनी तो बंद हो गया, तो ये अपनी इच्छा से नहीं हो रहा, इसलिए इसको बोलते हैं TRANSMISSION ऑफ, समझ में आ रहा है। तो ओरिजिनल कंपनी बंद नहीं हुआ है, जो शेयर होल्डर था ना, वो शेयर होल्डर वाला कंपनी, वो कंपनी बंद हुआ है, ठीक है। There is no transfer deed, कोई ट्रांसफर डीड नहीं बनता इसमें, क्योंकि लॉ के द्वारा हो जा रहा है ये, कोई डॉक्यूमेंट या कोई कॉन्ट्रैक्ट बनाने का जरूरत नहीं है। And the transferee will be given the rights of to the shares, and the TRANSMISSION is recorded only when the transferee gives proof of entitlement to the share. जब ये ट्रांसफर TRANSMISSION कब हो पाएगा? जब जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, जो ट्रांसफरी है, वो प्रूफ करेगा कि मैं हकदार हूँ इस शेयर का, तो उसको वो शेयर मिल जाएगा, ठीक है। In case of death of the holder it will be transfer to the legal representative, and in case of insolvency to the official assignee. Insolvency में क्या होता है, एक ऑफिशियल असाइनी अपॉइंट होता है जो कि सारा एसेट्स को सेल करता है और सारे लाइबिलिटीज को पे करता है, वो ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। अब हम देखते हैं दोनों के बीच में difference, difference between transfer of shares and TRANSMISSION of shares, ठीक है। सबसे पहला व्हाट इज इट, कौन सा एक्ट है? सबसे पहला ये वाला कौन सा एक्ट है? वॉलेंट्री एक्ट है, ट्रांसफर ऑफ शेयर अपने इच्छा से किया हुआ एक्ट है, इसलिए बोलते हैं वॉलेंट्री एक्ट। और TRANSMISSION क्या है? ऑपरेशन बाय लॉ, लॉ के वजह से ये हो रहा है, ये इसको बोलते हैं ऑपरेशन बाय, ठीक है।
यहाँ पे कौन कर रहा है? ट्रांसफरर या ट्रांसफरी, कोई भी इनिशिएट कर सकता है। या तो ट्रांसफरर बोल सकता है कि मैं बेचना चाहता हूँ, या ट्रांसफरी बोल सकता है हम खरीदना चाहते हैं। दोनों में से कोई भी ट्रांजेक्शन को इनिशिएट कर सकता है, स्टार्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जिसका शेयर है वो तो या तो पागल हो गया या इंसॉल्वेंट हो गया या फिर मर गया है, तो कौन इनिशिएट करेगा? उसका लीगल हेयर या ठीक है। हाउ इट इज अफेक्टेड, ये तो डेलिबरेट है, अपनी इच्छा से हम कभी भी कर सकते हैं। ट्रांसफर ऑफ शेयर्स हम अपने इच्छा से कभी भी कर सकते हैं, कोई भी रुकावट नहीं है ट्रांसफर ऑफ शेयर्स को लेकर, ठीक है। लेकिन जो TRANSMISSION है कब होता है? इंसॉल्वेंसी, लुनेसी, डेथ और इनहेरिटेंस, ठीक है, ये सब वजह से होता है TRANSMISSION ऑफ। नेक्स्ट, पैसा मिलता है क्या? ट्रांसफर तो पैसा मिलेगा, हम बाहर वाले को शेयर बेच रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट करके, बदले में पैसा मिलेगा। यहाँ पे कोई भी कंसिडरेशन नहीं है, there is no consideration in case of TRANSMISSION of, ठीक है। नेक्स्ट, ट्रांसफर डीड, ऑब्वियसली ये अपनी इच्छा से कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट बनेगा तो ट्रांसफर डीड मैंडेटरी है यहाँ पर, लेकिन ये तो लॉ के द्वारा हो रहा है तो ट्रांसफर डीड मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। And last one, stamp duty, क्योंकि हम अपनी इच्छा से बेच रहे हैं कोई शेयर्स को तो उस पर स्टैम्प ड्यूटी लगेगा। स्टैम्प ड्यूटी मतलब सरकार को कुछ टैक्सेस देना पड़ेगा, तो हम सरकार को टैक्स देंगे किस पे? मार्केट वैल्यू ऑफ द, लेकिन ये तो हम अपनी इच्छा से नहीं कर रहे, इस पे स्टैम्प ड्यूटी एप्लीकेबल नहीं है, गवर्नमेंट कोई भी टैक्स नहीं देगा इस पे, ठीक है। क्लियर है इतना? तो this is about transfer and TRANSMISSION of, ठीक है। अभी इस, इस वीडियो को हम यहाँ तक रोकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। बाकी सब्जेक्ट्स देखने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट में जाके बाकी सारे सब्जेक्ट्स का वीडियो अपलोडेड है, उसको देख सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा सारा डिटेल्स दिया हुआ है, तुम उसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। और ये ट्रांसफर और TRANSMISSION में कंफ्यूज मत होना, एक लाइन खाली याद रखना, कर लो टाइम से ट्रांसफर ऑफ शेयर, वरना हो जाएगा TRANSMISSION ऑफ शेयर। समझ में आ रहा है? चलो इसी के साथ ये वीडियो यहाँ रोकते हैं। मैं होप करता हूँ कि जैसा सपोर्ट आज तक मिलता हुआ आया है ऐसा मिलता रहेगा। Thank you and bye bye.